हेलो फ्रेंड, welcome है आपका अपने यूट्यूब चैनल Pyara India पर। फ्रेंड, बिहार पारा मेडिकल कोर्सेज़ के लिए प्रत्येक वर्ष आपको पता है कि एडमिशन होते हैं सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों में, मगर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि बिहार पारा मेडिकल की काउंसिल नहीं है, जबकि वहीं पे आपको जीएनएम कोर्सेज़ के लिए न बिहार नर्सिंग काउंसिल है, वहीं पे फार्मेसी कोर्सेज़ के लिए बिहार फार्मेसी काउंसिल है, मगर paramedical कोर्सेज़ में ही आपको ये दोनों आते हैं, फिर जीएनएम, एएनएम और डी फार्मा, तो इनके काउंसिल है। मगर और जैसे कोर्सेज ओटी असिस्टेंट हो गया और आपका लैब टेक्नीशियन हो गया, एक्सरे टेक्नीशियन हो गया, ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन हो गया, ये सारे और भी कोर्सेज़ हैं जो कि इनके लिए कोई भी काउंसिल नहीं है। सबसे प्रॉब्लम इससे ये होता है कि आपको जो सेशन है समय पर नहीं समाप्त होता है, उसके बाद आपको सिलेबस सही से नहीं मिलते हैं, आपको समय पर परीक्षा नहीं होता है। दो साल की कोर्सेज़ के लिए आप लोग चार साल पाँच साल समय देने पड़ते हैं। इससे आपको नौकरी, आपको जॉब करने में भी बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो इस सबसे बहुत ही दिक्कतें हैं। मगर अभी एक न्यूज़ आ रहा है कि paramedical council का गठन किया जाएगा और उसका सिलेबस तैयार किया जाएगा। तो सारी न्यूज़ के बारे में इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे जो भी है। उससे पहले फ्रेंड, अगर Pyara India यूट्यूब चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और फ्रेंड, कोई भी अगर आपको बात या कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर, कर, कर सकते हैं, उसकी जानकारी होगी तो हम आपको ज़रूर रिप्लाई देंगे। और फ्रेंड, वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए देखते हैं क्या न्यूज़ है। ये पेपर कट है आ, आपका आ, हिंदुस्तान का, जिसमें दिया गया कि बिहार पारा मेडिकल काउंसिल का गठन किया जाएगा। यहाँ पे दिया गया वर्तमान में पढ़ाई के लिए अलग अलग काउंसलिंग का संचालन किया जा रहा है, जो कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं। राज्य में वर्तमान में विभिन्न पारा मेडिकल कोर्सेज पढ़ाई के लिए अलग अलग काउंसलिंग का संचालन किया जाता है। इसमें नर्सिंग शिक्षा के लिए बिहार नर्सिंग काउंसिल है, वहीं फार्मेसी के लिए बिहार फार्मेसी काउंसिल है। वहीं पे समान जो पारा मेडिकल कोर्सेज हैं उनके विभिन्न विद्यालयों महा विश्वविद्यालयों के माध्यम से संचालित किए जाते हैं। तो उसके बाद है कि सिर्फ आपको हेडलाइन बताते चलते हैं और कुछ पॉइंट, पूरा पेपर पढ़ेंगे तो आपको बहुत टाइम लगेगा। तो स्वास्थ्य विभाग काउंसलिंग के गठन के प्रारूप को अंतिम रूप देने में जुटा हुआ है। जो आपका स्वास्थ्य विभाग है ये paramedical counselling के लिए जो भी नियम और कानून है वो सब बना रहा है और उसको जल्द ही करके आपको बिहार मंत्रिमंडल में प्रस्तुत प्रस्तुत किया जाएगा और उसके बाद वहाँ से वो कानून बन जाएगा, तो उस पर आपको काउंसिल का गठन हो जाएगा। वहीं पर काउंसिल सभी प्रकार के पारामेडिकल कोर्सेज का सिलेबस भी तैयार करेगा। तो जैसे ही आपका पारामेडिकल कोर्सेज, बहुत सारे कोर्सेज हैं, वीडियो के आगे में हम आपको बताएंगे, और उसका जो जिस तरह के कोर्सेज हैं उसके अनुसार आपको सिलेबस तैयार किया जाएगा और अच्छे तरह से पढ़ाई भी होंगे और समय पे। उसके बाद है कि काउंसिल के तहत परीक्षाएँ होंगी और डिग्रियाँ भी दी जाएंगी। तो आपको समय पर डिग्री और परीक्षाएँ समय पर होंगे, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं।
कट है जिसमें दिया गया है कि पैरामेडिकल स्टूडेंटों के लिए राहत। आपको बता दें कि कौन कौन कोर्सेज पैरामेडिकल में संचालित होते हैं, जैसे कि ओटी असिस्टेंट हो गया, नेत्र सहायक हो गया, lab technician, x-ray technician, sanitary inspector, plaster of technician technician और एनेस्थीसिया टेक्नीशियन, ऑर्थोपेडिक टेक्नीशियन हो गया, ऑर्थोटिक प्रोस्टेटिक हो गया, डेंटल हाइजीनिक्स हो गया, डेंटल मैकेनिक्स और आदि भी कोर्सेज, यानी कि बहुत से कोर्सेज होते हैं जैसे ईसीजी और बहुत सारे कोर्सेज होते हैं जो कि बिहार पारा मेडिकल में आपको एडमिशन सरकारी में भी कॉलेजों में मिलता है और प्राइवेट कॉलेजों में, तो जिससे कि शिक्षा मिल सके। और फ्रेंड इसमें आपको जो डॉक्टर विमल कारक हैं, शिक्षा पदाधिकारी हैं स्वास्थ्य विभाग के, उन्होंने क्या कहा है कि इससे बिहार में पढ़ने वाले सरकारी और गैर सरकारी संस्थान में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंटों को लाभान्वित होंगे, सभी की जानकारी उपलब्ध होगी। आपको जानकारी के साथ साथ जितनी भी पैरामेडिकल कोर्सेज क्या होता है कि इसमें आपको वेरिफिकेशन किया जाता है, तो आपका वेरिफिकेशन होगा, आपको लिस्ट रहेगा कि आप पैरामेडिकल कोर्स किए हुए हैं, आपका सारा जानकारी काउंसिल में उपलब्ध रहेगा। उसके बाद इसमें दिया गया कि दैनिक जागरण द्वारा कब से आई नेक्स्ट के द्वारा ये मुद्दा उठाया गया था, 2018 में दिया गया था। तो बहुत सी जानकारी है। अगर आप इस पेपर कट का न्यूज़ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर मेरा चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि पैरामेडिकल कोर्सेज जो छात्र कर रहे हैं उनको ये जानकारी मिल सके और, और जो करना चाहते हैं वो पैरामेडिकल कोर्सेज कर लें करें, क्योंकि अब इसके लिए काउंसिल बन गया है जिससे कि समय पे आपकी सारी परीक्षाएं होंगी और सिलेबस तैयार होंगे। तो बस फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.